नमस्कार दोस्तों स्वागत है आप सबका मेरे चैनल केटिव जोन में तो आज मैं फिर से आपके लिए सिंदी का एक नए डिसाइन लाए हूँ जो दिखने में बहुत ही खुबसूरा था उसे बनाना तो बहुत है असान है अगर आजका मेरे ये वीडियो पसंदार तो आप उसे लाइक कर दिजी अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब ना किया हो तो प्लीस असे सब्सक्राइब कर दिजी और उसके बगर ने जो नोटिफिकेशन बेल है उसे दबा दे अगर आपको मेरे वीडियो के बारे में कोई भी राय हो या कुछ भी पूछना चाहते हैं तो आप मुझे जरूर कमेंट करें तो चलिए मैं अब अपने वीडियो की सुरुआत करती हूँ तो मैंने इसके पहले के वीडियो में ये बताया था आज मैं आपको ये जो सेंटर में बनावा इसे बता रही हूँ तो सेम इसका भी डिजाइन इसी तरह से है जैसा कि ये बाहर में है लेकिन इसमें मैं आपको जो दूसरे टैप का सिंधी बनता है वो बताने जा रही तो इसके लिए सबसे पहले इस तरह से हम देखे यहां पे देखे इस तरह से जो यहां पे है तो यहां पे इस तरह से हम अपने नीडल को यहां पे निकाल लेंगे देखे इस तरह से जो मेरा यह सेब बना है इसके उपर मैंने इस तरह से यहां पे नीडल को निकाल लिया है इस तरह से तो फिर अब देखे मेरा ये ग्राफ यहां से यहां आ रहा है तो देखे यहां से इस तरह से देखे हमें आप हलका सा इस तरह से कपड़ा पकर लेंगे देखे मैंने यहां पे इस तरह से हलका सा कपड़ा पकर लिया है और फिर अब हम यहां आएंगे क्योंकि मेरा ग्राफ अब यहां आ रहा है तो यहां से यहां इस तरह से देखे हलका सा कपड़ा पकरते हुए और फिर यहां से आएंगे क्योंकि मेरा यह ग्राफ अब यहां आ रहा है तो यहां पर इस तरह से हलका सा कपड़ा पकर लेंगे और फिर अब हम यहाँ पे आएंगे तो यहाँ भी इसी तरह से देखे हमको इस तरह से हलका सा कप्रा पकरना है अब हम यहाँ से यहाँ आएंगे तो जब हम यहाँ से आएंगे तो इस तरह से देखे जो मेरा नेडल है इस तरह से इसके नीचे से लेकर आना है और अब यहाँ पे आएंगे तो यहाँ भी सी तरह से देखे हलका सा कप्रा पकर लेना है देखे यहाँ पे हम इस तरह से हलका सा कप्रा पकर लेंगे अब हम यहाँ पे आएंगे तो यहाँ भी सी तरह से देखे हमें हलका सा कप्रा पकरते हुए अब यहाँ पे आना है जैसे जैसे मेरा ग्राफ जा रहा है बस वैसे से हमें हलका सा इस तरह से देखे कपड़ा पकर लेना है और फिर अब हम यहाँ पर आजाएंगे तो यहाँ भी इसी तरह से देखे हलका सा कपड़ा पकरते हुए अब हम यहाँ पर आएंगे क्योंकि मेरा क्राफ अब यहाँ से यहाँ आ रहा है तो हम जब यहाँ से आएंगे तो यह जो मेरा नेडल है इस तरह से इस thread के नीचे से आएगा अब हम यहाँ पर आ जाएंगे अब देखिए यहाँ पर एक side जो square का एक side है वो बन गया है अब यहाँ से अब हम इस side के लिए turn करेंगे तो देखिए इस तरह से यहाँ भी हमें हलका सा कपड़ा पकर लेना है मैंने same color से ही बनाया आप चाये तो यहाँ पर color change कर सकते हैं और यहाँ से अब हम यहाँ पर आएंगे और फिर इस तरह से देखिए और फिर इसके नीचे से आते हुए अब हम देखिए यहाँ से यहाँ आएंगे क्योंकि मेरा graph अब यहाँ से यहाँ आ रहा तो इस तरह से देखिए हम यहाँ आएंगे तो यहाँ भी इसी तरह से देखिए हलका सा कपड़ा पकल लेंगे same अब इसी तरह से जैसा कि मैंने यहाँ पर पहला step बनाया है इसी तरह से हमें पूरा square में बना लेना है आप देखिए यहाँ पर आएंगे इस तरह से और फिर यहाँ पर आएंगे क्योंकि मेरा यह graph अब यहाँ पर आ रहा है जब हम यहां से यहां से यहां आएंगे तो हम इस तरह से देखे नेडल को नीचे लेकर आना है और फिर यहां आएंगे तो यहां भी इसी तरह से देखे और फिर यहां आएंगे यानि कि जैसे जैसे मेरा एक ग्राफ जारा बस आपको वैसे हलका सा कपड़ा पकरते हुए बना लेना देखे इस तरह से देखे इसी तरह से हम यहां तक बना लेंगे तो देखे मेरा यहां पे पहला स्टेप कम्पीट हो गया अब हम यहां से यहां पर आएंगे तो इस तरह से मैंने अपने निडल को यहां पे इसके नीचे से लेते हुए अब हम यहां पर आ जाएंगे तो इस तरह से हमें यहां भी हलका सा कपड़ा पकर लेना है और फिर यहां भी इसी तरह से हम हलका सा कपड़ा पकर लेंगे और इसके बाद हम अपने निडल को यहां पे इसके नीचे से निकालेंगे और फिर यहां पे इस तरह से हम निडल को नीचे कर लेंगे अब हम देखे इस तरह से यहाँ पर क्योंकि मेरा यह ग्राफ आ रहा है तो इस तरह से हम यहाँ पर निकालने हैं क्योंकि मेरा यह पहला राउंड कम्प्लीट हो गया अब हम यहाँ पर दूसरा step करेंगे तो फिर अब हम यहां से इस तरह से देखे इसके नीचे से होते हुए यहां पे इसके उपर से आएंगे क्योंकि यहां पे मेरा दो थ्रेड है और फिर इस तरह से यहां पे देखे हलका सा कपड़ा पकर लेंगे और फिर यहाँ पे इस तरह से देखे हमें यहाँ पे इसके नीचे से आना है तो यहाँ भी इसी तरह से देखे जैसे जैसे मेरा यह ग्राफ जारा बस वैसे ऐसे हमें हलका सा कपड़ा पकड़ लेना है अब यहाँ से यहाँ आएंगे और फिर यहां से अब इस तरह से हमें यहां भी इसी तरह से हलका सा कपड़ा पकर लेना है और फिर यहां से इस तरह से इसके नीचे से होते हुए हम इसके उपर से आएंगे और फिर यहां भी इस तरह से हलका सा कपड़ा पकर लेंगे और फिर यहाँ पे आएंगे और देखिए इस तरह से यहाँ भी हमें हलका सा कपड़ा पकर लेना है और सेम वही जो पहला स्टेप में हमने किया था सेकंड स्टेप में भी वही होगा बस अंतर यह है कि पहले स्टेप में मैंने बाहर से किया था अब इसके अंदर में करना इस तरह से देखे फिर यहां से यहां आएंगे तो यह वलत त्रैर उठाएंगे इसके उपर से आएंगे फिर यहां पे इस तरह से हलका सा कपड़ा पकरेंगे और फिर यहां से इस तरह से इसके नीचे से होते हुए हमें इसके उपर आना है और फिर यहां भी इसी तरह से देखे हलका सा कपड़ा पकरते हुए अब हम इसके नीचे से देखे हम यहां पे इसके नीचे से अपने थ्रट को निकाल लेंगे और सेम इसी तरह से जैसा कि हमने यहाँ पे किया इसी तरह के हमें यहाँ पे कर लेना है तो देखे मेरा इसी तरह से यहाँ पे दूसरा स्टेप भी लगबख कम्प्लीट हो चुका है तो अब हम यहां से यहां आएंगे इस तरह से क्योंकि मेरा यह graph यहां पे आ रहा है तो इस तरह हमें यहां पे आना है और फिर यहां से अब हम यहां पे आएंगे और यहां से हमें यहां आना है और फिर यहां पे देखे इसके नीचे से होते हुए हम यहाँ पे इसके उपर से आएंगे और यहाँ पे इस तरह से इसके नीचे से जहाँ पे मैंने second step पे देखे यहाँ पे needle निकाला था तो ठीक इसके सामने हमें इस तरह से अपने needle को नीचे कर लेना है तो इस तरह से यहाँ पे मेरा दूसरा step complete हो गया अब हम यहाँ पे तीसरा स्टेप बनाएंगे तो इसके लिए मैंने यहाँ पे यह जो क्रॉस है देखे इस तरह से यहाँ पे मैंने अपने निडल को निकाल लिया है तो इसके बाद अब हम यहाँ पे आएंगे तो आप हमेशे वही धागा उठाना जो इस तरह से देखिए लॉक हो जाता है तो हम इस ध्रेट को इस तरह से उठा लेंगे और इसके बाद अब हम यहाँ पड़ा जाएंगे तो यहाँ पे भी हमेशी तरह से पहला धागा उठा लेंगे और इस तरह से फिर यह जो छोटा अला क्रॉस है इसके बीश से हम अपने निडल को यहाँ पे इस तरह से निकाल लेंगे और फिर यह पहला लथैड उठाएंगे और फिर इस तरह से देखिए यहाँ पे बीशी तरह से इसके बीश से निडल को निकाल लेना है और फिर ये पहला लट थ्रेड उठा लेंगे और यहाँ पर इस तरह से इसके बीच से निकालेंगे और फिर इस तरह से देखे यहाँ पर चार धागा हो गया तो इसी तरह से अल्टरनेट करेंगे पहला उठाएंगे देखे इस तरह से मैंने पहला उठा लिया दूसरा छोड़ा है छोड़ दिया है और तीसरे वाले को हमें इस तरह से अपने नीडल पे उठा लेना है और फिर यहां से अब हम यहां पे आएंगे तो इस तरह से मैंने यह वाला जटरड है नीडल पे उठा लिया अब यहां से इसमें आएंगे तो यहां भी इसी तरह से देखे इसके बीच से निकालेंगे फिर पहला अला धागा उठा लेंगे और फिर हमें अपने निरल को यहां पे निकालना इस तरह से देखे और फिर यह पहला अला धागा उठा लेंगे और फिर यहां पे आएंगे ति यहां भी सी तरह से पहला अला धागा उठा लेंगे फिर यहां पे इस तरह से देखिए जो यह चार धागा हो गया तो इसे अल्टरनेट करेंगे पहला उठाएंगे दूसरा छोड़ेंगे और तीसरे को इस तरह से हमें उठा लेना है और फिर यहां से अब हम यहां पे आएंगे तो यह जो पहला अला धागाई से हम उठा लेंगे और फिर यहां से यहां आएंगे और इसके बाद इसके बीश से हम अपने थ्रेट को निकाल लेंगे फिर यह जो पहला अला धागाई से उठाते हुए देखे इस तरह से यह जो मेरा पहला अला धागाई से हम उठा लेंगे और फिर यहां से यहां आएंगे यानि जो यह मेरा तीसरा स्टेप है जो मैंने पहले स्टेप में बनाया था इस तरह से उसके 20 में से हमें इस तरह से निकालना है अपने निडल को और इसके बाद एक एक करके हमें इसे भड़ लेना जैसे हमें पहला मैंने पहले वाले क्रोस से निकाला फिर पहला धागा उठा लिया फिर इस तरह से दूसरे वाले क्रोस के 20 से निकालेंगे और फिर यहां भी इसी तरह से पहला अला धागा उठा लेंगे और फिर यहां पे इस तरह से तीसरे वाले क्रोस के बीच से निकालेंगे और फिर यहां पे इस तरह से चार धागा हो गया तो इससे हम अल्टरनेट कर लेंगे पहला उठाएंगे दूसरा छोड़ेंगे और तीसरे को हम इस तरह से अपने निडल पे उठा लेंगे फिर पहला अला धागा हम उठाएंगे और फिर हम अपने निडल को यहां पे इस क्रॉस के बीच से निकाल लेंगे देखे इस तरह से और फिर यहां पे आएंगे तो यहां भी इसी तरह से इसके बीच से निकाल लेंगे और फिर यहां से इस तरह से देखे यह पहला अला धागा हम उठा लेंगे और फिर यहां से इसके बीच से हम निडल को निकालेंगे और फिर यहां आजाएंगे तेहां हम सेम इसी तरीके से जैसा कि हमने यहां पे किया था एक एक करके हमें इसे भाड़ लेना देखें यहां से निकालेंगे फिर इसको उठाएंगे फिर यहां से निकालेंगे फिर हम इसको यहां पे इस तरह से उठा लेंगे और फिर इस तरह से देखे हमें यहाँ पर निडल को निकाल लेना है और फिर इस तरह से देखे यहाँ फिर से हमें अल्टरनेट करने ना पहला उठाएंगे दूसरा छोड़ेंगे और तीसरी को इस तरह से हम उठा लेंगे और फिर यहाँ से अब हम यहाँ आएंगे और यहां पे इस तरह से इसके बीच से हम निकाल लेंगे। पहला अला थ्रेड उठाएंगे। और यहां से इस तरह से इसके बीच से हमें निकाल लेना है। और बस इसी तरह से हमें इसके चारों तरफ बना लेना है। तो देखे मैंने इसी तरह से तिस्टेप बना लिया अब हम यहां से यहां आएंगे तो यहां भी इसी तरह से देखे इसके बीच से मैंने अपने निडल को निकालते हुए यह छोटे वाले क्रॉस में आएंगे तो यहां भी इसी तरह से इसके नीचे निकाल लेंगे और फिर यहां से अब हम यहां आएंगे तो यहां पे जब आएंगे तो इस तरह से मैंने स्टेट को उठा लिया है अब हमें यहां पे आना जहां पे मैंने तिसे स्टेप में मैंने यहां पे यह निडल यहां पे निकाला था तब हमें यहां पे इस तरह से इसके 20 से देखे यहां पर इसके 20 से इस तरह से हम निडल को निकाल लेंगे देखे और फिर यह जो पहला अला धागा है इसे हमें अपने निडल पर उठा लेना है और अब हम यहां से यहां पढ़ाएंगे तो जो यह छोटा अला क्रॉस है इसके 20 से हमें अपने निडल को निकालना अब देखें यहाँ पे चार धागा हो गया है इस तरह से देखिए एक दो तीन चार तो पहला उठाएंगे और दूसरे को हमें कुछ नहीं करना इस तरह से छोड़ते हुए हम तीसरे वाले धागे को इस तरह से उठा लेंगे और फिर यहां से यहां आएंगे और इसके बाद हम यहां से यहां पर आएंगे तो इससे उठाना है और इसके बाद इस तरह से देखें इसके बीच से जैसा की हमने तिसरे वाले स्टेप में किया था उसी तरह से हमें यहां इसे भी इसी तरह से उठा लेना है देखे और फिर यहां से अब हम यहां आएंगे और इसके बाद हम यहां पर उठाएंगे और फिर यहां से अब हम यहां पर आएंगे तो इस वले थ्रेट को उठा लेना है और फिर यहां पे चार देखें यहां पे चार त्रेड हो गया है एक, दो, तीन, चार तो इसी तरह से अल्टरनेट करना है पहला उठाएंगे, दूसरे को छोड़ देना है और जो मेरा तीसरा है, उसे इस तरह से हमें उठा लेना है और फिर अब हम यहां पे आएंगे तो यहां भी देखे इसी तरह से चार धागा हो गया तो पहला उठाएंगे दूसरा छोड़ेंगे तिसरे को उठा लेना है और फिर यहां से अब हम यहां पे आएंगे तो यहां भी इसी तरह से पहला धागा उठा लेना है और यहां से इस तरह से देखे इसके पीश से हमें निडल को निकाल लेना है और यहां भी इस तरह से देखे चार धागा हो गया तो यहां भी इसी तरह से हमें अल्टरनेट कर लेना है तो देखें यहाँ पर अल्टरनेट करने के बाद मैंने यहाँ पर अपने निडल को निकालते हैं अब हम यहाँ पर आ गए हैं तो इस तरह से मैंने यहाँ पर अपने सुई को निकाल लिया इसके भी इसके भी से और फिर ये पहला अला जो धागा इसे हमें उठा लेना है और फिर अब हम यहां पे आ जाएंगे और फिर इसे उठा लेंगे और फिर यहां से अब हम यहां पे आ जाएंगे और फिर इसे भी हम अल्टरनेट कर लेंगे पहला उठाएंगे दूसरा छोड़ेंगे और तीसरे को इस तरह से हम अपने निडल पे उठा लेंगे और फिर यहां से अब हम फिर से यहां पे चार दागा हो गया तो इसी तरह से हम अल्टरनेट कर लेंगे एक उठाएंगे दूसरा ठोड़ेंगे तिसरा उठाएंगे अब हमें यहां पर आना है और फिर यहां पर इस तरह से इसके बीश से निकालना है और इसी तरह से देखे इसे उठा इसे छोड़ा फिर यहां पर इसे उठा लिया है और फिर यहां से यहां आएंगे और बस इसी तरह से हम यह चौथा जो मेरा step है इसे हम यहां तक बना लेंगे तो देखे यहां से अब हम यहां आएंगे इस तरह से तो हम यहां भी इसी तरह से alternate कर लेंगे पहला उठाएंगे दूसरा छोड़ेंगे तिसरी को इस तरह से हमें अपने निडल पे उठा लेना है अब यहां से हम यहां पे आएंगे और इसके 20 से इस तरह से हम निकाल लेंगे और इसके बाद इस तरह से यहां पे आना है यहां भी इसी तरह से अल्टरनेट कर लेना है और फिर यहां से अब हम यहां पे आएंगे तेहां भी इसी तरह से देखे हमें alternate करते हुए इस तरह से मैंने यहां पे अपने needle को नीचे कर लिया है क्योंकि मेरा यहां पे यह design बनकर तयार है तो देखे मैंने एक ही same इसी type का design था और यह भी same यह design था लेकिन मैंने इन दोनों पे अलग-अलग टाइप का सिंधी बनाया है तो आप देखी सकते हैं इन दोनों में क्या अंदर है तो अगर आज का मेरा ये वीडियो पसंद आ है तो आप इसे जरूर शेयर करें आप चाहे तो इसके बीच में इस तरह से यहाँ पर मिरर भी लगा सकते हैं तो चले मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में